उसमें हमने एक चमच लीमू का रस मिलाना है अगर आप उस ज्यादा क्वाटिटी में बना रही है तो आप एक चमच लीमू का रस आख दे सकती हैं उसके ज्यादा नहीं तो वीडियो के अंदर अगर थड़ा बहुत शोर आए तो उसके लिए भी माज़रत कि मेरा बहांज आया हुआ है तो वो मुझे वर्त नहीं करने देरा लहाजा आप माइं नहीं करना अचा मेरे पस यहां एक चमच अंडे की सपैजी है इसमें एक चमच मैने लीमू का रस मिला देना है आप चाहें तो इसमें आदा चाय वाला चमच पेकिंग सोटा मिला सकते हैं यह उप्शनल है या लीमू का इस्तमाल कर लें या आप पेकिंग सोटा का इस्तमाल कर सकते है एक चमच यहां पर मैं लीमो करास मिला दूंगी इसमें और फिर दोनों चीजों का मैं बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इस सर्थिया है सबसे पहले सबस्क्राइब कर लेगे हर तरह की स्किन को सूथ करेगा क्योंकि सर्थिया है तो खुष्की नाय चेहरे पे तो हम इसमें फोड़ी सी वैसलिन मिलेंगे अब यहां भी आपके पास option है इसमें आप 5-7 drops जर्टून का तेल बदाम का तेल या नारिगल का तेल भी मिला सकते हैं वैसलिन अगर इस तरीके से मिक्स नहीं होरी तो उसकी भी option आपके पास कि आप उसको डबल बॉयलर में मेल्ट करके इसमें एड़ कर सकते हैं लेकिन तिर आपको फोड़ी तोर पे अप्लाइ करना पड़ेगा क्योंकि वो पी इसमें जम जाएगी अच्छा आपने बिल्कु परड़ी सी रस्कीन मिला लेनी है अब आपने तीन चीज़ा मिला लेने के बाद इसको मास्क की शकल देने के लिए आप इसमें पैरन लवली तिपट या कोई भी क्रीम एड़ कर सकते हैं लेकिन आप नाइट क्रीम इसमें एड़ नहीं करेगी आप एरन लवली भी मिला सकते हैं तिपट भी यहां मैं इसमें एथनी क्योर क्रीम आइट करूंगी इसका पाइदा यह होगा कि जिनके चेहरे पर दाने निकल आते हैं को मास्क अप्लाई करने से उनको इस तरह को इस तरह को खच्छा नहीं होगा क्रीम को बहुत बहुत द जुए ठाने में तरह कि जाने मास्क पर घ्रन ऌ में मोरे को ठाने में थी ञुट वयुत-ज। खाने होगी इसे अपने चेहरे के ठानी के साथ की जूत के खी पाइब मोफ्त आप जिए अपने लिग ने प्रिकुम रेड़ी होगा है अब घ्र नहीं ए से अपने बना भीव म प्लीज चाएर thank you जाद भुब इसे यह अपलाई करें एप भ्लाई करें प्लाय के बाद प्लाय एकोट प्लाय करें कि तो अपनीज़ कापनी हिसको ज्याद रही और बुप बुप्लाई करें किसी की इसको आपने काम ज़या नहीं करना इसका को भी आपको नुकसान नहीं होगा आप इसको प्रीज मिनट के छोड़ेंगे लेकिन ये फंदर मिनट के अंदर ड्राय हो जाएगा सक्थी के वज़े से तो दो लेर्ज अपलाई करने के बाद आपको पीज लेगें कि ड्राय हो चुका है तकरिबर इसको पंदरा मिनट के बाद आप देख सकते हैं किसे स्किन भी बहुत जाएट हो जाएगी और आपकी स्किन वाइट ही हो जाएगी मैने इसको बाश करती है कि एक दफा ते स्कमाल से रिजल्ट मुझे इसका मिला है तो अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा राफ है मेरे पी आपने हैस देखे हैं सर्थी और क्यार ना करने के पज़े से तापी ज़्यादा खराब होगी इनकी रंगत तो आपने इसको अप्टे में दो बार सकते है एक क्यात तो आदेशी कि इसको महीने में आपसे आट दस बार एक तुम्झे है एक से दोबार इस फास आपको रिजल्ट मिल जाएगा नहीं इतनी मेहना से दुनियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूणेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब पर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंच तरह हमारे चैनल को कि आप हमारे पर लिजिए